दोस्तों लगभग आधे घंटे से मैंने इसको चार्जिंग पे लगाया है, लेकिन अभी तक ये 80 का 80% ही है और इससे ज़्यादा बढ़ ही नहीं रहा है। देख सकते हैं कि 80% ही है और इससे ज़्यादा बढ़ ही नहीं रहा है। लेकिन दोस्तों जिस मैसेज का मुझे काफ़ी बेसब्री से इंतज़ार था वो मैसेज मेरा यहाँ पे आ चुका है। देख सकते हैं कि यहाँ पे एक नोटिफिकेशन आ गया कि चार्जिंग ऑन होल्ड, चार्जिंग आपका रुक चुका है और charging will resume when iPhone returns to normal temperature. तो जब मेरा आईफोन एकदम नॉर्मल टेम्परेचर पे आ जाएगा तो फिर ये चार्जिंग को बढ़ाएगा, चार्ज करेगा, 80, इक्यासी, बयासी, तिरासी, चौरासी, पचासी, हंड्रेड तक पहुंचाएगा। तो अगर आप सभी को कहीं निकलना है, आपको चार्ज करना है एकदम इमीडिएटली 100%, तो आप एक सेटिंग को बंद करके 100% चार्ज कर सकते हैं, अपने चार्जिंग को कंटिन्यू कर सकते हैं। तो कैसे, इसके लिए आपको अपने आईफोन के सेटिंग में जाना होगा, फिर यहाँ पे आपको जाना होगा बैटरी के अंदर, फिर यहाँ पे बैटरी एंड हेल्थ के अंदर जाना होगा और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा ऑप्टिमाइज बैटरी चार्जिंग, तो इसी को आपको बंद कर देना है। तो कब तक बंद करना है, कल तक या फिर हमेशा के लिए? तो कल तक मैं इसको बंद करके रखता हूं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने इसको बंद कर दिया। तो अब जो मेरा फ़ोन का चार्जिंग है वो 80% से ज़्यादा होना शुरू हो जाएगा। और यहाँ पे मैं आपको दिखा दूं कि ये चार्जिंग ऑन होल्ड अभी है मैसेज, इसको मैंने हटा दिया और अब आप सभी देख सकते हैं कि मेरा 80% चार्ज है। कुछ देर तक हम रुकते हैं और देखते हैं कि मेरा जो आईफोन का बैटरी है वो ज़्यादा चार्ज करता है या 80% पे ही रुका रहता है। तो वेट करते हैं।